Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, Geography answer writing का आज हम लोग का इक्यानवा डेज है। तो आज देख लेते हैं किस क्वेश्चन पे आपको आ, आंसर राइटिंग करना है यहाँ पे। दोस्तों आज का भी जो प्रश्न है हमारे UPSC द्वारा 2017 में पूछा गया है, उससे लिया गया है यहाँ पे। Land reforms, land reform is a key to modern agriculture in India. Describe various measures taken in this direction after independence. Bharat में आधुनिक कृषि के लिए भूमि सुधार एक कुंजी है। स्वतंत्र स्वतंत्रता के बाद इस दिशा में किए गए विभिन्न उपायों का वर्णन कीजिए। तो दोस्तों लैंड रिफॉर्म्स को तो हम लोग डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पूछा है लैंड रिफॉर्म्स क्या है, मॉडर्न एग्रीकल्चर का एक की है, कुंजी है। ऐसा इसलिए क्योंकि लैंड रिफॉर्म्स में आप देखते हैं कि पुराने ज़माने की जो हमारी लैंड्स थी, जो हमारी जो सिस्टम थी, लैंड सिस्टम थी, वो क्या थी, एक्सप्लॉयटेटिव इन नेचर थी। ठीक है, जमींदारी सिस्टम थी। तो जमींदारी सिस्टम में क्या होती थी कि एक्चुअल कल्टीवेटर जो थे, टेनेंट जो थे, कुछ और कोई और था, उसका होल्ड कोई और कर रहा था, उसकी वजह से यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट थी वो उतनी ज़्यादा हो नहीं पा रही थी और यहाँ पे एक्सप्लॉइट हो रहा था। जो छोटे स्मॉल जो कल्टीवेटर थे वो उसका वो एक्सप्लॉइट कर रहे, उनका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था ज़मींदार के द्वारा। इसलिए लैंड रिफॉर्म्स हमारी मॉडर्न एग्रीकल्चर में ज़रूरी हो गई थी। तो इस हिसाब से आप देखोगे तो इंडिया में लैंड रिफॉर्म में ज़मींदारी सिस्टम को एबोलिश किया गया था। ठीक है, एबोलिशन ऑफ इंटरमीडिएटरीज किए गए थे और टेनेंसी जो हमारी थी उसमें भी रिफॉर्म्स लाए गए थे और लैंड का सीलिंग भी किया गया था। पहले जो लैंड थी एक एक लोग के हज़ारों एकड़ ज़मीन हुआ करती थी, कुछ लोगों को तो लैंडलेस होती थी, तो इनको लैंड सीलिंग किया गया था। और फिर हमारे जो लैंड में फ्रेगमेंटेशन हुए थे तो उसका कंसोलिडेशन भी किया गया लैंड का। इन सारे हमारे लैंड रिफॉर्म्स में किए गए हैं हमारी स्वतंत्रता के बाद। तो इन सबको दोस्तों यहाँ पे आपको मेंशन करना है और बताना है कि मॉडर्न जो एग्रीकल्चर है, अभी जो एग्रीकल्चर कर रहे हैं उसमें लैंड रिफॉर्म्स हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों इसको आंसर आप कीजिएगा। आंसर करने के लिए आपको कमेंट सेक्शन में लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा और उस लिंक को आपको क्लिक करना है और जो पेज ओपन होगा वहाँ पे अपने आंसर को आपको अपलोड करना है। तो दोस्तों आंसर राइटिंग करते रहिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.